नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे। इनकी आयु तकरीबन 35 वर्ष के प्लस है। आगे के जीवन के बारे में जानना चाहते हैं। हथेली पर बहुत ज़्यादा साफ सुथरा रेखाएँ नजर आ रही है। कोई भी भाग्य रेखा व सूर्य रेखा व बुद्ध रेखा की कोई खास बनावट हाथ पर नहीं है। तो इस ऐसे व्यक्ति का जीवन कैसा बीतता है, एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल। और बहुत लोगों के मन में यह प्रश्न उत्पन्न होता होगा कि अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर भाग्य रेखा ना हो, जो कि अपॉर्चुनिटी की रेखा होती है, सूर्य रेखा ना हो, जो कि बिल्कुल आपको मान सम्मान प्रतिष्ठा और गुण देने वाली रेखा होती है, बुद्ध रेखा ना हो, जो कि बिल्कुल आपको धन देने वाली, व्यापार कराने वाली रेखा होती है, तो व्यक्तिगत तौर पर आपका जीवन कैसा बीतता है, ये एक महत्वपूर्ण सवाल आपके जहन में या आपके जीवन में उत्पन्न हो सकता है। तो देखो, ये तो श्योर है कि अगर ये तीनों मुख्य रेखाएँ आपके हाथ पर नहीं होती हैं तो आपका जीवन संघर्ष में रहता है। इस बात में कोई संदेह नहीं है, इस बात में कोई संदेह नहीं है। अब वो संघर्ष कितना बड़ा रहता है वो आगे की बात होती है, वो देखने और समझने वाली बात होती है। आप देखो, इनके हाथ पर बिल्कुल भी बहुत गौर से भी देखने के बाद भाग्य रेखा नहीं दिख रही है, बहुत गौर से भी देखने के बाद ऑथेंटिक सूर्य रेखा नहीं है, बहुत गौर से भी देखने के बाद ऑथेंटिक बुद्ध रेखा नहीं है। मतलब ऐसे व्यक्ति का जीवन संघर्ष में बीतता है। अब देखो, संघर्ष का मतलब ये कभी नहीं होता कि आप धन नहीं कमाएँगे। संघर्ष का मतलब करोड़पति भी हो सकता है, लेकिन पैसा आने के बाद भी आपको बहुत ज़्यादा श्रम करना पड़ रहा होगा एक एक पैसा कमाने के लिए। तो संघर्ष का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता है कि आपके जीवन में धन नहीं आएगा। संघर्ष का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं होता है कि आपके जीवन में धन नहीं आएगा, लेकिन संघर्ष का मतलब ये भी नहीं होता है कि आप अरबपति बन जाएँगे। अब देखो, बहुत लोग ऐसे हैं जो तीस तीस साल, चालीस चालीस साल संघर्ष करने के बाद करोड़ों कमाते हैं, नो डाउट, लेकिन वो तीस साल चालीस साल संघर्ष करते हैं, मतलब उनको अपॉर्चुनिटी खुद के दम पर बनानी होती है, वो मेहनत खुद करते हैं, मेहनत करने के बाद फिर वो खुद सफलता को प्राप्त करते हैं, मतलब बहुत स्ट्रगल करते हैं अपने लाइफ में, अपने जीवन में ग्रोथ को प्राप्त करने के लिए, सफलता को प्राप्त करने के लिए। तो आपका भी जीवन संघर्षमय रहेगा, ये आपको दिमाग में बैठा लेना है। कोई भी भाग्य से जुड़ा हुआ कार्य आपका जल्दी नहीं होगा, ये आपको दिमाग में बिल्कुल रखना है। चूंकि आपके हाथ पर भाग्य रेखा नहीं है, बुद्ध रेखा नहीं है, आप व्यापार भी करोगे तो आपको ऐसा प्रतीत होगा कि आप दूसरे व्यक्ति से ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, ज़्यादा संघर्ष कर रहे हैं। सूर्य रेखा गड़बड़ है तो कभी कभार यश प्राप्ति में भी आपको कमी आ सकती है, इस बात में भी कोई संदेह नहीं है। तो कुछ व्यक्तिगत तौर पर दो तीन बातों का आपको ध्यान रखना है जो आपके जीवन में परिवर्तनशीलता या परिवर्तन लाएगा। पहली कौन सी बात है? पहली बात यह है कि आपको बिल्कुल भी आलस्य नहीं रखना है अपने अंदर, और बिल्कुल भी आपको एक सजेशन लेने के लिए मार्गदर्शनकर्ता के रूप में गुरु रखना है, जो कि सूर्य रेखा को आप रोजाना सूर्य देके, सूर्य रेखा, सूर्य रेखा एक ऐसी रेखा है जो बनते रहती है, तो आप रोजाना जल दे देंगे ना तो सूर्य रेखा आपकी वैसे भी बेहतर बन जाएगी, इस बात में भी कोई संदेह नहीं है, ना ही संदेह रखने की आवश्यकता है।
और बुद्ध रेखा के लिए तो देखो, आपका जब व्यापार आपके संघर्ष व मेहनत पर चलने लगेगा तो बुद्ध रेखा ऑटोमेटिकली बन जाएगी। अब आपके हाथ पर अच्छा क्या है? अच्छा है, बिल्कुल है। लाइफ लाइन बहुत ज़्यादा अच्छी है आपकी। लाइफ लाइन पतली है, विजिबल है और जीवन के अंतिम समय तक है। आयु लंबी है, एक संघर्ष करने की जो काबिलियत होती है, स्ट्रगल होता है, वो आप कर पाओगे और जो स्वास्थ्य होता है वो उत्तम रहता है। और माइंड रेखा भी अच्छे स्टेबल माइंडसेट के व्यक्ति हैं, ज़्यादा कुछ इधर उधर दिमाग नहीं लगाते। अगर कोई कार्य करना है तो अपने दम पर करते हैं, अगर कोई कार्य करना है तो अपने दम पर करके प्रगति को प्राप्त करते हैं। ये रियलिटी है, ये सच है। तो ये बात भी मैं आपके हथेली के माध्यम से देख पा रहा हूँ, ये बात भी मैं आपके हथेली के माध्यम से समझ पा रहा हूँ। अब थोड़ा हृदय रेखा क्या है ना, थोड़ा सा जिम्मेदारी वाले व्यक्ति हैं, इमोशनल हैं, संघर्ष करते हैं और जिम्मेदारी लेते हैं। अब जिम्मेदारी तो आपके परिवार की, आपकी धर्मपत्नी, किसी की भी आपके ऊपर आ सकती है और आप बिल्कुल जिम्मेदारी लेने वाले व्यक्ति हैं और आप बिल्कुल जिम्मेदारी के तहत कार्य करते हैं। आप बिल्कुल जिम्मेदारी के तहत कार्य करके सामने वाले को मोहित कर सकते हैं, नो डाउट। ये भी सच है, ये भी रियलिटी है, ये भी मैं आपके हथेली के माध्यम से देख पा रहा हूँ। इसके उपरांत ज़्यादा कुछ रेखाएं आपके हाथ पर है नहीं। हाँ, एक दो तीन होप है। ये देखो, एक सूर्य रेखा आपके हाथ पर बन रही है। अब देखो, सूर्य रेखा का एक बहुत महत्वपूर्ण कंसेप्ट होता है। सूर्य रेखा का कंसेप्ट ये है कि अगर आप रोजाना सूर्य को जल देते हैं तो ये आपके जीवन में बेनिफिट को प्राप्त कराता है, ये आपके जीवन में ग्रोथ को प्राप्त कराता है, ये आपके जीवन में प्रगति को प्राप्त कराता है, ये आपके जीवन में धन लाभ को प्राप्त कराता है, आपको यश, मान, प्रतिष्ठा व सम्मान आपके जीवन में देता है। अगर सूर्य रेखा आपकी विजिबिलिटी के साथ हो, अगर सूर्य रेखा आपकी अच्छी हो, सूर्य रेखा आपके हथेली पर बेहतर हो, तो ये बिल्कुल आपको मान सम्मान ग्रोथ ज़रूर आपके लाइफ में देता है, मान सम्मान प्रगति आपके जीवन में ज़रूर देता है। चलिए, ये तो था पॉजिटिविटी में। और देखेंगे ना तो थोड़ा कड़ापन है हथेली पर, तो बिल्कुल आपको शारीरिक श्रम करना पड़ता है। शारीरिक श्रम करने की जो स्थिति है वो मैं आपके हथेली के माध्यम से देख पा रहा हूँ। शारीरिक श्रम करके आप जीवन में आगे बढ़ते हैं, ये चीज़ आपको बिल्कुल करना पड़ता है। चलिए, अब जीवन रेखा से आगे के लाइफ को हम कवर कर देंगे। तो यहाँ पर आप देखोगे तो ये माइंड लाइन, ये लाइफ लाइन, बिल्कुल बहुत जल्दी अपने जीवन में इंडिपेंडेंसी को प्राप्त कर लिया, बहुत जल्दी स्वतंत्र हो गए, बहुत जल्दी स्वतंत्रता को प्राप्त करके जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रयासरत आप रह रहे हैं, प्रया प्रयास आप कर रहे हैं। चूँकि ट्वेंटी ईयर्स के ही आसपास से आपकी लाइफ लाइन और माइंड लाइन अलग थी, तो ऐसे व्यक्ति स्वतंत्र स्वतंत्रता को जल्दी प्राप्त कर लेते हैं। इसके बाद अगर आप देखिएगा तो प्रगति की रेखा थी, बट नॉर्मल थी, थर्टी ईयर्स तक थी, मतलब धीरे धीरे करके सफलता को प्राप्त भी किया है, धीरे धीरे करके ग्रोथ को प्राप्त भी किया है। आगे भी लाइफ लाइन बढ़िया है, लाइफ लाइन पर कोई खास प्रगति की रेखा नहीं है, लेकिन लाइफ लाइन आपके स्मूथ है।
तो जब लाइफ लाइन स्मूथ रहती है तो कोई खास प्रगति की रेखा की आवश्यकता पड़ती भी नहीं है, क्योंकि वैसे भी आपके लाइफ में ये बेनिफिट को देती है, वैसे भी आपके जीवन में प्रगति व धन लाभ को ये देती है। शुक्र मंगल ठीक ठाक, मंगल अच्छा है शुक्र के कंपैरिजन में, मतलब वो थोड़ा सा क्या होगा ना, पारिवारिक दिक्कतें रह सकती है, बट मंगल अच्छा है तो पराक्रमी है। हर एक प्रकार की परेशानी को आप झेलना जानते हैं, हर एक प्रकार की परेशानी को आप झेल लेते हैं, हर एक प्रकार की दिक्कतों को आप झेल के आगे बढ़ लेते हैं। मनी मैनेजमेंट भी अच्छा है, पैसा लाइफ में आता है जब भी आवश्यकता होती है, बेहतरीन थंब है, स्ट्रॉन्ग इच्छा शक्ति, यवा आकृति, जही भी सपोर्ट चाहिए मिल जाएगा। डिजायर्स के अच्छे लाइन है, महत्वाकांक्षी, गजब का थंब है तो व्यक्तित्व शानदार। समझदारी की लूप काफ़ी अच्छी, समझदार प्रवृत्ति के हैं, फिंगर पर खड़ी रेखा इंडिकेट कर रही है, दिल के अच्छे व्यक्ति हैं, ये अटेंड करें, अच्छी धार्मिक आस्था है। सैटर्न फिंगर लंबी है तो मेहनती है, मेहनत करके लाइफ में आगे बढ़ते हैं, नो डाउट। इसके बाद आप देखेंगे सूर्य फिंगर भी बढ़िया है तो ये भी आपके लाइफ में ग्रोथ को बताता है, ये भी आपके लाइफ में प्रगति व धन लाभ को बताता है, नो डाउट। आपका बुध फिंगर भी अच्छा है तो ये आप मान के चल लीजिए कि आप कम्युनिकेशन स्किल वाइज वाकपटुता भी आपकी काफ़ी अच्छी होती है। यहाँ पर आप देखोगे तो बृहस्पति थोड़ा दबाव में था, थोड़ा संघर्ष रहेगा लाइफ में, इसके लिए रेमेडी करना है बेसिकली। लेकिन हाँ, शनि पर्वत में दबाव या फिर शनि पर्वत थोड़ा दबाव लिए हुए कंडीशंस में रहना, तो व्यक्ति बिल्कुल मेहनती होते हैं और एकदम स्ट्रगल से पीछे नहीं भागते। सूर्य रेखा ठीक ठाक कंडीशन में है, व्यक्तिगत तौर पे आपके लाइफ में ये ग्रोथ को बता रहा है, व्यक्तिगत तौर पे आपके जीवन में ये प्रगति को बता रहा है। बुध पे खड़ी रेखा दिमाग तेज है, सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि विवेक से कार्य करते जीवन में आगे बढ़ते हैं। दोनों मंगल बढ़िया है तो एनर्जी, पराक्रम व समर्पण बहुत अच्छा। तो कोई लीगल इश्यूज आ सकते हैं, थोड़े धोखे मिलने के योग थे, कोर्ट कचहरी के लफड़े प्राप्त होने के योग थे, तो थोड़ा आप संभल के रहिएगा। बाद बाकी चंद्रमा ठीक ठाक कंडीशंस में जब भी धन की आवश्यकता आ जाएगी। ये तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। हाथ दिखाना चाहते हैं नंबर मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।